नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 2 july 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का ये कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज शुक्रवार है, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष की आज अष्टमी तिथि है, जो दोपहर में तीन बजकर के अड़तीस मिनट तक है और इसके पश्चात नवमी है। रेवती नक्षत्र है, शोभन योग कौलव करण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज मीन राशि में है और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के पैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के उनतीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य, जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग एवं अमृत सिद्धि योग है। जानते हैं आप, शुक्रवार का दिन और सर्वार्थ सिद्धि योग, कोई कार्य प्रारंभ करना हो कर सकते हैं। विशेष करके विवाह आदि से संबंधित कहीं प्रस्ताव भेजने हैं तो वो भेजा जा सकता है। चंद्रमा की जन्म कुंडली में एक अद्भुत स्थिति जो जातक को बेहद अद्भुत बना देती है। अद्भुत इसलिए कि ऐसा जातक शत्रुओं से ज्यादा, मित्रों से ज्यादा शत्रुओं में लोकप्रिय होता है। यानी मित्र तो उसे मानते ही मानते हैं, शत्रु भी उसका सम्मान करते हैं। कैसी है ये स्थिति, कहां बनती है ये स्थिति, आज इसकी चर्चा हम दिव्य महाप्रयोग में करेंगे। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और बुध युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, सूर्य मिथुन राशि में, तो वहीं शुक्र और मंगल युति बनाकर कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं, केतु वृश्चिक में, शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में, देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में वक्र अवस्था में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा आज भी मीन राशि में है। अब ये चंद्रमा देखा जाए तो आज रेवती नक्षत्र बुध के नक्षत्र में पूरे दिन आपको किस प्रकार से प्रभावित करेंगे, क्योंकि शुक्रवार का दिन और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा देवगुरु बृहस्पति की राशि में चंद्रमा शनि की दृष्टि से दृष्ट किस प्रकार से आपको प्रभावित करने वाले हैं, आज क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन मामलों में आपको विशेष रूप से सावधान रहना है और कौन से वो कार्य हैं जो आज के आज ही आपको संपन्न कर लेने चाहिए, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। चंद्रमा जन्म कुंडली के बारहवें भाव में चंद्रमा हो तो ये अपने आप में बड़ा ही श्रेष्ठ है। मैं पहले तो ये बता दूं कि इसकी कुछ कमियां भी हैं, जैसे जातक के जीवन में कुछ मामूली उत्थान पतन जातक को देखना पड़ता है। वैसे मुझे लगता है सबको अपने जीवन काल में उत्थान पतन देखना पड़ता है। दूसरी एक मामूली कमी है, मानसिक अशांति जातक को थोड़ा ज्यादा ही रहता है। चंद्रमा मन है और व्यय भाव में हो तो जातक अपने मन का व्यय बहुत ज्यादा करता है, तो मन का व्यय बहुत ज्यादा हो तो भी जातक को मानसिक अशांति तो होगी। लेकिन अच्छाई क्या है, निसंदेह ऐसा जातक अद्भुत होता है। यूं समझ लीजिए कि उगते सूर्य के समान, जब सूर्य निकल रहे हों तो इस इनके निकलते ही जैसे बाकी के तारेगण छुप जाएं वैसा, अर्थात ऐसा जातक अपने जीवन काल में जब उदित होता है तो सबको निसंदेह सम्मोहित कर लेता है। इसलिए तो मैंने कहा कि मित्रों में तो ये जातक लोकप्रिय होता ही है, शत्रुओं में भी प्रिय लोकप्रिय होता है। शत्रु भी अगर इसके हैं तो वो भी इसका सम्मान करते हैं। धर्म के मामले में पूरी तरह से ये समर्पित होता है जातक जिसकी जन्म कुंडली के बारहवें भाव में चंद्रमा हो। ये अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति है। अब जैसा मैंने कहा मामूली कुछ परेशानी, एक छोटी सी परेशानी चंद्रमा के बारहवें भाव में होने से और भी होता है। वो क्या है? निसंदेह ऐसा जातक धार्मिक धर्म प्रवृत्ति वाला और समाज में लोगों की मदद करने वाला होता है, इसीलिए लोकप्रिय होता है। लेकिन अगर बारहवें भाव में बैठे चंद्रमा पर किसी पापग्रह की दृष्टि हो तो पुरुष की कुंडली में है तो बाईं आंख और स्त्री की कुंडली है तो दाहिनी आंख में परेशानी आ जाती है। चंद्रमा शीतलता है और नेत्र में अग्नि है, जब इस भाव में और जन्म कुंडली का दूसरा और बारहवां जो भाव है वो नेत्र को दर्शाता है। जब यहाँ पर चंद्रमा होंगे तो इसमें शीतलता ला देंगे और नेत्र में अगर शीतलता आ जाए, नेत्र में अधिक तेज आ जाए तो दोनों ही अवस्थाओं में नेत्र खराब हो जाता है। यानी सूर्य और मंगल भी द्वितीय और द्वादश में पापग्रह से दृष्ट होने पर वैसे ही जातक को नेत्रविहीन बनाते हैं या नेत्र कमजोर कर देते हैं। चंद्रमा की स्थिति भी वैसी है, ये शीतल कर देते हैं। चूंकि सूर्य और मंगल की लाइट ज़्यादा है तो आंखों की जो रोशनी है वो लाइट नहीं तो वो कमज़ोर पड़ जाती है, और चंद्रमा शीतल है तो शीतल कर देते हैं, तो आंखों में थोड़ी परेशानी। लेकिन जैसा मैंने कहा बाकी मामलों में ऐसा जातक निसंदेह एक अत्यंत श्रेष्ठ जीवन देखता है, एक अत्यंत श्रेष्ठ जीवन। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज बारहवें भाव में है और ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में शनि की दृष्टि से दृष्ट, और आज का जो दिन है शुक्रवार का दिन। अब देखा जाए तो कोई नया व्यापारिक कदम उठाना है तो वैसे तो सामान्य परिस्थिति होती तो मैं जरूर कहता, लेकिन किसी भी तरह के व्यापारिक विचार के लिए व्यापारिक कदम नहीं उठाना, व्यापार में नए कोई नया आपके पास योजना आई हुई है तो योजना पर विचार करने के लिए उस पर कदम उठाना तो नहीं है, परंतु पूरी तरह से उसका खाका डाटा तैयार करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। आत्मविश्वास रहेगा आपके पास। पारिवारिक अगर कोई समस्या है तो उसका भी समाधान आज ही होगा, बल्कि पूर्व के किए कार्य का लाभ भी आपको मिलेगा। कार्यस्थल पर जरा सतर्क और सावधान रहिएगा, विशेषकर अगर कोई उच्चाधिकारी के रूप में अगर आप पुरुष हैं तो स्त्री हो और स्त्री हैं तो पुरुष हो, या स्त्रियों के लिए भी कहूंगा कि अगर आपका बॉस कोई स्त्री हो तो उससे अनबन की संभावना है, सावधानी बरतिएगा। भाग्य का साथ थोड़ा कम मिलेगा लेकिन काम सभी बनेंगे। कोर्ट कचहरी से संबंधित अगर कोई मसला है तो वहां पर आपका पक्ष मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज किसी को धन उधार मत दीजिएगा। मेष राशि के जातकों के प्रेमियों की बात करूं, जातक जो है मेष राशि के प्रेमियों के लिए दिन आज प्रतिकूल है। प्यार का इजहार मत करिएगा, प्यार का इजहार करते हैं तो आप मुश्किल में पड़ेंगे। और विद्यार्थियों को मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी सफलता के लिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो नींद से संबंधित परेशानी आज दिखाई पड़ रही है, सो जरा अपना ख्याल रखिएगा। और घी का दिया जलाकर के आज कनक धारा स्तोत्र का पाठ करिए। मां लक्ष्मी की कृपा इससे आपको बनी रहेगी, मिलेगी। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश अगर आप करते हैं तो ना करें। वृषभ की बात की जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ भाव में, और ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में गुरु की राशि में आज शुक्रवार का दिन ये चंद्रमा निसंदेह शनि की दृष्टि से दृष्ट है, परंतु लाभ की स्थिति बनी हुई है। विशेषकर पूर्व के जितने भी रुके हुए कार्य हैं उन्हें या तो आज निपटा लीजिए या वो पूरे होंगे, तो आपको प्रयत्न करना है। दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है।
जहां धन लाभ का योग, वहीं करियर में आपको मौका मिलेगा, प्रगति की स्थिति दिखाई पड़ रही है और कार्यस्थल पर भी जो आपके साथ के लोग हैं, उच्चाधिकारी, सबसे आपको मदद मिलती रहेगी। जरूरत पड़ने पर मित्रों से भी आपको मदद मिलने वाली है। अचल संपत्ति से संबंधित कोई काम है जो बहुत दिनों से रुका हुआ था, उस कार्य को आज ही पूर्ण करिए। इस मामले में दिन अनुकूल है। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो व्यापारिक सिलसिले में यात्रा आपके लिए लाभप्रद रहने वाली है। आज बस एक ही बात को लेकर के सावधान रहिए, किसी भी प्रकार के वाद विवाद से आपको दूर रहना है और कर्ज लेन देन से भी दूरी बनानी है। प्रेमी से आज आपको सहयोग मिलेगा, प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी चिंता परेशानी होगी और विद्यार्थियों को भी आज तनाव का सामना करना पड़ेगा। कॉन्फिडेंस में कमी महसूस आप करेंगे। हो सकता है थकान और आलस्य की भी स्थिति हो, मानसिक तनाव से आज ग्रस्त रहेंगे। आज आपके कोई ब्राह्मण हो या मंदिर हो, वहां जाकर के दान करिए, धन दान या फल का दान। सबसे बेहतर है फल का दान करना। आज ब्राह्मण को फल दान करने से आपको लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। निवेश आप अवश्य करिए। बात मिथुन की कर ली जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दसम भाव में है और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा। शुक्रवार का दिन बहुत बढ़िया है। विशेष करके बैंकिंग से संबंधित कोई कार्य है तो उसे आज ही पूरा करिए। कोई लोन इत्यादि के लिए अप्लाई करना है तो आज करिए। कोई अकाउंट इत्यादि खोलना है तो आज ही आपको करना है। दिन बहुत बढ़िया है। अपनी बुद्धिमत्ता, अपने ज्ञान, अपने सहन शक्ति, अपने आत्मविश्वास के दम पर आप हर तरह की परेशानियों को पार करते हुए आगे बढ़ेंगे। यूं समझ लीजिए वक्त आपके साथ है और आप आगे बस बढ़ते चले जा रहे हैं। सफलता आपको मिलने वाली है। यात्रा आपके लिए लाभप्रद है। वहीं जो लोग विदेश इत्यादि जाने के लिए प्रयत्नशील हैं उनके लिए भी बहुत बड़ा दिन है। बदलाव होता दिखाई पड़ रहा है। अगर कोई परेशानी इत्यादि आ रही थी वो दूर हो जाएगी। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। नौकरी से संबंधित कोई अच्छी खबर, विशेष करके कहीं आपने अप्लाई किया हुआ था नई नौकरी के लिए तो काम आपका बनने वाला है। दिन हर प्रकार से लाभ प्रदायक है। किसी करीबी मित्र से मुलाकात होने वाली है या मदद मिल जाएगी, बातचीत होगी, मदद मिलेगी अगर किसी मामले में जरूरत है आपको। काम का बोझ थोड़ा ज़्यादा रहेगा, थकान होगी, लेकिन जितना अधिक से अधिक हो सके काम करिए। दाम्पत्य जीवन सुखमय दिखाई पड़ रहा है, प्रेम संबंध सामान्य, विद्यार्थियों को मानसिक तनाव रहेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। आज शिव मंदिर में जाकर के शिवलिंग पर थोड़ा सा शहद अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश आप अवश्य करिए। बात कर्क की कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके भाग्य भाव में, बुध के नक्षत्र में व्यय से बचिए। हालांकि दिन आपका बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, भाग्य आपके साथ है।
परंतु थोड़ी मानसिक अशांति और चिंता बनी रहेगी। जो भी पुरानी परेशानी है, जो भी स्थिति है जिसको लेकर के आप चिंतित हैं, उस स्थिति में सुधार लाने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। दिन जब बढ़िया है, जीवन सामान्य धारा में बह रहा है, तो उसे सामान्य धारा में ही बहने दें। बेवजह टेंशन प्रेशर लेने की आवश्यकता नहीं है। बेरोजगार हैं तो कर्क राशि के बेरोजगार लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। नौकरी का प्रस्ताव मिल सकता है, आपको प्रयत्न करना चाहिए। व्यापारियों को व्यापार से संबंधित नई योजनाएं मिलेंगी। लेन देन के मामले में सावधानी आज बरतनी होगी और दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी मत करिए। आत्मनिर्भर बनना ही आज आपकी सफलता का कारण बनेगा। जीवन साथी से आपको सहयोग मिल जाएगा, लेकिन आत्मनिर्भरता का मतलब है कि बाहरी किसी से सहयोग की जरूरत नहीं, आप जीवन साथी से सहयोग लीजिए। और धन के मामले में देखा जाए तो बढ़िया है दिन, दाम्पत्य जीवन में भी खुशहाली रहने वाली है। विद्यार्थियों की अगर हम बात करें तो मेहनत से आपको आपकी सफलता मिलेगी, अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। मेहनत से आप पीछे मत हटिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो सिरदर्द और मानसिक अशांति परेशानी की स्थिति बनी रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज सात और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ या श्रवण आप करिए, निवेश भी आप कर सकते हैं। सिंह की बात कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से अष्टम में, शुक्रवार का दिन बुध के नक्षत्र में चंद्रमा आकस्मिक धन लाभ तो कराएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं विश्वास जो आपका है, आत्मविश्वास डगमगाएगा। जल्दबाजी में कोई निर्णय मत करिएगा, नहीं तो आप मुश्किल में पड़ेंगे, नहीं तो धन हानि की संभावना है। कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज़्यादा होगा, पर कोई बात नहीं, आपको सहयोग मिलेगा, वक्त पर सहयोग मिलेगा और वक्त पर सहयोग मिलने से आपके सभी कार्य आसानी से बनेंगे। व्यापारियों की बात कर ली जाए तो आपको किसी भी प्रकार के विवाद से बचना है, कोई गैर कानूनी काम नहीं करना और हर मामले में नुक्स निकालने से बचिए, किसी की कमी इधर से उधर करने से बचिए। सामान्य शब्दों में अगर कहूं तो आज केवल अपने आप से मतलब रखिए। वैसे सिंह का ये स्वभाव नहीं है, परंतु मैं यही कहूंगा कि कई बार सिंह राशि के जातक की गलती करते हैं कि किसी न किसी के काम में ये नुक्ताचीनी करना, ये ठीक नहीं, वो ठीक, इससे आज आपको बचना चाहिए। भाग्य के भरोसे तो बिल्कुल मत रहिएगा, क्योंकि भाग्य का वो साथ नहीं मिल पाएगा जो आप चाहते हैं। लव पार्टनर के साथ बढ़िया रहने वाला है, प्रेमियों के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी के साथ भी सामंजस्य रहेगा, जीवन साथी का सम्मान करिए। विद्यार्थियों के लिए आलस्य और थकान भरा है दिन, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। तो वहीं स्वास्थ्य में भी आज परेशानी है, स्वास्थ्य को लेकर के सावधान रहना होगा। मंदिर में जाकर के आज मिश्री का दान करिए। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज हरा है, निवेश ना करिए। कन्या की बात कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है।
गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज सप्तम भाव में है। ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में और शुक्रवार का दिन बहुत बढ़िया है दिन। व्यापारियों के लिए विशेष करके बहुत बढ़िया है दिन। व्यापार में कुछ नया करने की सोच रहे हैं, कोई नए व्यापार का आरंभ करने की सोच रहे हैं, बैंक इत्यादि से जुड़ा कोई कार्य करने की सोच रहे हैं, लोन लेने के लिए प्रयत्नशील हैं, तो समझ लीजिए काम बनने वाला है। मुस्कुराकर सबसे मिलिए, अच्छा व्यवहार सबके साथ करिए, बढ़िया रहने वाला दिन। व्यापार में धन इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, लगाइए। व्यापार से जुड़ा कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं, कीजिए, दिन बढ़िया है। कार्यस्थल पर आपको आपकी कोशिशों से सफलता मिलने वाली है। यूं समझ लीजिए कि आपके लिए दिन बढ़िया है। कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं तो आज करिए। और बात अगर व्यापारियों की करें तो व्यापारियों के लिए भी लाभप्रद रहने वाला है दिन। निवेश आपके लिए फायदेमंद होगा। वाहन चलाते समय आपको पूरी तरह से सावधान रहना है, लापरवाही से नुकसान होगा। और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। तो दिन अच्छा है। विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो मेहनत का समय, लेकिन सफलता प्रदायक, क्योंकि मन पढ़ाई में लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जरूरी चेकअप करवाते रहिएगा। रक्तजन्य विकार है तो विशेष रूप से, और गले में दर्द की शिकायत हो सकती है। श्री सूक्त का पाठ आज आपको करना चाहिए। हो सके तो माँ लक्ष्मी की प्रतिमा है तो उस पर थोड़ा पंचामृत अर्पित करिए। माँ लक्ष्मी का आज अभिषेक करिए पंचामृत से, और इसके बाद श्री सूक्त का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए आज आठ है और लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। निवेश आप करें। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ भाव में है, लेकिन दिन बढ़िया है लेन देन के मामले में। दिन बढ़िया है किसी से बातचीत करने के मामले में। हालांकि कहीं भी बातचीत के दौरान गुस्सा, उत्तेजना, क्रोध, इस पर नियंत्रण रखना होगा। जहां तक हो सके, संभव हो, समझौते का, सहयोग का मन बना करके चलिए। आज आपका बिगड़ा काम भी बनने वाला है। जो कार्य बहुत दिनों से रुके हुए थे वो सभी कार्य बनेंगे। यूं समझ लीजिए मेहनत से तो आप सफल होने ही वाले हैं। कार्यक्षेत्र में विवाद की स्थिति बन सकती है तो जरा सतर्क रहिएगा। वाद विवाद से आपको दूरी बना करके रखनी है। कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो मैं मना कर रहा हूं। दिन है अच्छा, परंतु जो नियमित कार्य हैं उन्हीं को करना ठीक होगा। पुराने कार्यों को ठीक करते हुए आगे बढ़िए। और व्यापारियों के लिए दिन बढ़िया है क्योंकि व्यवसायिक सफलता आपको मिलने वाली है। आज व्यर्थ के व्यय से, व्यर्थ के दिखावे से किसी को पैसा भी नहीं देना, इन चीजों से बचिए। प्रेमियों के लिए बढ़िया है दिन, प्रेमी से सहयोग मिलेगा, जीवन साथी से सम्मान और प्यार मिलेगा और मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को जबरदस्त सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो काम के बोझ के कारण मानसिक अशांति और तनाव रहेगा, लेकिन फिर बाद में राहत मिलेगी। और साथ ही साथ देखा जाए तो आज वो लोग जिनको कफ जन्य रोग रहता है उन्हें विशेष रूप से सावधान रहना होगा। आज गणेश जी की आराधना करिएगा, गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ करके, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। निवेश आप ना करें। वृश्चिक की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज पंचम में और ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में, गुरु की राशि में, शनि की दृष्टि से दृष्ट, तो कहीं ना कहीं विद्यार्थियों के लिए सबसे पहले चिंता का विषय। आज मन पढ़ाई में कम लगेगा। वैसे देखा जाए तो आज आपके विचारों में भी बार बार बदलाव होते दिखाई पड़ रहे हैं, मन स्थिर कम ही रह पाएगा। हालांकि वो लोग जो लाभ के लिए प्रयत्नशील हैं, निवेश इत्यादि करते हैं, उन्हें लाभ मिलेगा, लेकिन कार्यस्थल पर जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए जरा सतर्क और सावधान रहना है। हो सकता है आपकी कमी का की सूचना, या यूं समझ लीजिए कि आपके खिलाफ कोई सूचना ऊपर तक पहुंच गई है। हालांकि कार्यस्थल पर विपरीत के प्रति आप आकर्षण आकर्षण में थोड़ा ज्यादा ही रहेंगे, ठीक है, कोई बात नहीं है। स्वतंत्र व्यापार करते हैं तो दिन बढ़िया है और साझेदारी में व्यापार करते हैं तो भी आपको फायदा मिलेगा। कुल मिलाकर के दिन है अच्छा, परंतु सतर्क और सावधान रहेंगे तभी। वाणी पर नियंत्रण रखिएगा, कड़वी वाणी का प्रयोग मत करिए और कोई बड़ा फैसला तो आज मत करिए। जीवन साथी के साथ समय अच्छा बीतने वाला है, घर का माहौल ठीक। प्रेमियों के लिए दिन सामान्य और मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए, हालांकि है चिंता विद्यार्थियों के लिए, लेकिन फिर भी मेहनत अगर आप करते हैं तो परिणाम ठीक ठाक आएगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य सामान्य रहने वाला है और आज जलदार नारियल ले जा करके दान करिए। कहीं भी माँ भगवती का मंदिर है, देवी मंदिर है, माँ भगवती जगदम्बा का मंदिर, लक्ष्मी जी का मंदिर, तो वहां पर दान करिए। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप कर सकते हैं। धनु के लिए देखा जाए तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज चतुर्थ भाव में है और ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में शनि की दृष्टि से दृष्ट गुरु की राशि में, तो आमदनी और व्यय दोनों पर ही आपका नियंत्रण आज जरूरी है। पारिवारिक जीवन हो या पेशेवर जीवन, दोनों पर ही आपका नियंत्रण जरूरी है। हर क्षेत्र में संतुलन बनाए रखना होगा। आज जिससे भी मिलिए कुछ इस ढंग से मिलिए कि सामने वाला आपका हो जाए। आज अपनी बुद्धिमत्ता, समय पर जो एक निर्णय लेने की क्षमता होती है, इसी क्षमता के आधार पर आज अपने दिन को आप सफल बना सकते हैं, दिन को खुशियों भरा बना सकते हैं। कार्यक्षेत्र में कोई बड़ी जिम्मेवारी, कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम है। यूं समझ लीजिए अधिकारी आपकी बातों को महत्व देंगे। परिवार का पूरा समर्थन मिलने वाला है हर मामले में। कारोबारियों के लिए आज दिन थोड़ा व्यस्तता भरा है, लेकिन लाभ के दृष्टिकोण से बढ़िया है। बिना सोचे समझे हर बात में बोलना, टीका टिप्पणी करना, इससे आपको बचना चाहिए। और धनु राशि के अगर प्रेमियों की बात करूं तो सावधान रहना चाहिए, क्योंकि प्यार के क्षेत्र में थोड़ी परेशानी है। प्यार का इजहार करना आप पर भारी पड़ सकता है, असफल होंगे। और बात अगर विद्यार्थियों की करें तो समय आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। जरूरत पड़ने पर सहयोग मिलेगा, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जोड़ों में दर्द से अगर आप परेशान थे तो आपको राहत मिलेगी। थोड़ा सा नमक या तो बहते जल में प्रवाहित करिए या थोड़ा सा नमक किसी वृक्ष की जड़ में जाकर के डाल दीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। अगर प्रवाहित की व्यवस्था नहीं तो वृक्ष की जड़ में, विशेषकर ये सेंधा नमक हो। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है।
निवेश ना करें। बात मकर की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके पराक्रम में सुदिन बहुत बढ़िया है। धैर्य बनाए रखिए, संयम के साथ आगे बढ़िए, सफलता आज आपके कदमों में है। दिन बहुत बढ़िया, सो हर तरह से इसका लाभ उठाइए। कार्यस्थल पर ईमानदारी के साथ, पूरी पारदर्शिता के साथ आपको काम करना होगा। बड़े फैसले आज ही आपको ले लेने चाहिए। हाँ, जरूरत पड़ने पर सलाह लीजिए, सलाह लेने से कोई नुकसान नहीं होगा। कार्यक्षेत्र में कामकाज आज थोड़ा ज्यादा होगा, मेहनत भरा है दिन, लेकिन आज किया गया ये पुरुषार्थ प्रयत्न, अगर आपने काम से जी नहीं चुराया तो निसंदेह सफलता की नई गाथा आप लिखेंगे। पिता के साथ संबंधों में अगर कोई मतभेद है, अनबन है, उसे सुलझाने की कोशिश करिए। और व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार में सफलता मिलने वाला है। जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग भी और सही राय मशवरा भी मिलेगा। निवेश आज आप कर सकते हैं, पूरी तरह से जान जांच पड़ताल करके करिएगा, ज्यादा फायदा मिलेगा। यानी मिला जुला करके मकर राशि के जातकों को हर प्रकार से सफलता मिलती दिखाई पड़ रही है। व्यर्थ के व्यय से बचना है। जीवन साथी का अपमान नहीं करना, बल्कि जीवन साथी को कोई उपहार दीजिए। प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। विद्यार्थियों के लिए मेहनत भरा दिन, लेकिन सफलता प्रदायक दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो किसी बड़े रोग से, जैसे पेट दर्द इत्यादि या पेट से संबंधित कोई परेशानी थी, उससे मुक्ति मिलेगी। फल जैसे आम का दान करना ब्राह्मण को आपके लिए श्रेष्ठ होगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश तो आप करिए ही। और बात कुंभ की करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज द्वितीय भाव में है, बुध के नक्षत्र में। शुक्रवार का दिन बहुत बढ़िया है धन कोष संचय के लिए, यानी कि आज बैंक इत्यादि में अकाउंट खोलना चाहते हैं, म्यूचुअल फंड इत्यादि में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो दिन बढ़िया है। आर्थिक संपन्नता बढ़ेगी, आर्थिक दृष्टिकोण से दिन अनुकूल है। तो वहीं रिश्तों में अगर कहीं अनबन चल रही है, कुटुंब के मध्य, जीवन साथी से, किसी के साथ भी, उसे दूर करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। कार्यस्थल पर अतिरिक्त जिम्मेवारी के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। यूं समझ लीजिए कि चुनौतीपूर्ण लेकिन सफलता प्रदायक है दिन। जो भी अवसर आपको मिल रहा है, इस अवसर को बस चुनौती समझ करके स्वीकार करिए और आगे बढ़ जाइए। इस दिन को और ज़्यादा आप सफलतापूर्ण बना सकते हैं। वाणी पर अगर आप नियंत्रण रखें तो वाणी से भी धन लाभ होने वाला है। यूं समझ लीजिए कि अपने प्रतिद्वंदियों पर आप विजय परचम लहराने वाले हैं। दिन बढ़िया है। जोश में सारे काम होंगे, परंतु जोश में होश मत गवाइएगा। दाम्पत्य जीवन में अगर कोई गलतफहमी है, मतभेद है, वो दूर हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय दिखाई पड़ रहा है और प्रेमियों के लिए भी देखा जाए तो पूरी तरह से अनुकूल। यानी मैं अब कह सकता हूं कि कुंभ राशि के जातकों के लिए बढ़िया है दिन। विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार के नकारात्मक माहौल, नकारात्मक वातावरण, नकारात्मक मित्र से दूरी बना करके रखनी चाहिए। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो माता पिता में अगर कोई बुजुर्ग हैं, उनकी सेहत को लेकर के चिंता हो सकती है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आज स्नान के बाद गाय को गुड़ दीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है।
चलते हैं आखिरी राशि मीन की ओर। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर, ये बुध के नक्षत्र में और गुरु की राशि में शनि की दृष्टि से ये दृष्ट हैं, सो काम में आज भी विलंब की स्थिति रहेगी। हालांकि देखा जाए तो सामाजिक तौर पर मैं आपको आज सफल देख रहा हूं, सामाजिक तौर पर कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रहा है, परंतु थोड़ी सी सावधानी जरूरी है। क्रोध मत करिएगा, कार्य विलंब से हो रहे हो तब भी धैर्य बना करके रखिएगा। अपना व्यवहार ज्यादा से ज्यादा सकारात्मक बनाइए, सहयोगात्मक बनाइए। आपको मदद कम भी मिले तो औरों को मदद की मदद करिए। दूसरों की सफलता से ईर्ष्या करने की आवश्यकता नहीं। नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो आज नई नौकरी का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है और कार्यस्थल पर आज पूरे दिन आप आत्मविश्वास से भरे रहेंगे। बात अगर हम व्यापारियों की करें तो ठीक है दिन। कोई नया व्यापार अभी शुरू करने की सोच रहे हैं तो मेरी राय है कि शुरू करने की जगह पूरी जानकारी लीजिए और कोई समस्या जिससे जूझ रहे थे उसे सुलझाने का आज आपको प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि समस्या से मुक्ति कराने में आज का दिन ज़्यादा श्रेष्ठ है। झूठ बोलने से बचिए आज, और जीवन साथी का अगर मूड ठीक नहीं है तो उनके साथ संबंध को मधुर बनाने का प्रयत्न करिए। उनको उनको क्या दिक्कत है वो देखिए, भावनाओं का उनके सम्मान करिए। विद्यार्थियों के लिए ठीक है दिन, और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आंखों में जलन और कफ जन्य रोगों की परेशानी हो सकती है। कोई पुराना ऑपरेशन इत्यादि आपका हुआ है तो उसको लेकर के सावधान रहिएगा, उसमें तकलीफ होगी। आज बजरंग बाण का पाठ आपके लिए लाभप्रद होगा, सो हो सके तो तीन बार करिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप ना करें। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।